नासा का आर्टेमिस मिशन क्या है? हमने अल्रेडी इसको अपने कॉस्चन्स में रखा हुआ था और यह तुरंट यहाँ पर निकल करके आ गया है आर्टेमिस मिशन हमारे लिए हमेशा की तरह एक बहुत बड़ी जिग्या सा वो इस बात की कि यार जब तुम पहले इतने साल पहले आसे साथ मतलब आप ही लोग बता दो अमेरिका ने अपना अपोलो मिशन कब भेजा था जब आदमी नील आर्मिस ट्रंग उतारा था चंदरमा पर उतारा था वो समन कौन सा था उस मिशन का नाम क्या था यह मुझे आप बहुत पहले का बता दो तब मुझे आर्टेमिस मिशन का माहौल बनाने में मज़ा हता है फिलाल के लिए यह समझ लो कि एक आर्टेमिस मिशन है जो कि चंदरमा पर जा रहा है वो पोस्ट पॉन हो गया है पोस्ट पॉन कब से हो गया? तीस तारिक को जाना था अब दो तारिक को जाएगा ठीक है? सोमवार को जाना तीस नी उनटिस को जाना था अब वो दो तारिक को जाएगा ऐसी निउस निकल करके आ रहा है ठीक है? चलो साब शुरू करते है साब Artemis Mission से पहले मैंने आपसे कहा कि अमेरिका ने अपना जो Apollo, कौन सा नमबर Apollo था चलो Apollo तो मैंने बता दिया कौन सा Apollo था, कौन से सन में भेजा था कमेंट बॉक्स में लिख रहे हो, मजा नहीं आ रहा है 1969 Apollo 11 ठीक है अब सोचके देखो, उस घटना को हो चुगे लगवग 73 साल वो 73 साल बोल दे रहा हूँ मैं 1963 थे 53 साल है ना, अब उसके बाद में अमेरिका को आज भी जब चंद्रमा परमिशन भेजने की बात आती है तो आप जान करके हसेंगे आश्यरे होगा भाई साब वो तो ऐसी हरकत कर रहा है अमेरिका जैसे हम लोग गगनियान के साथ कर रहे है हम फिर भी थोड़े से ज़्यादा हिम्मत वाले हैं ठीक है हमारा स्पेस प्रोग्राम तोड़ा लेट शुरू हुआ था अमेरिका की हरकते देखो कि जब वो पहले अपोलो 11 के माध्यम से चंद्रमा पर आदमी उतार चुका है नील आर्मे स्ट्रॉंग को उतार चुका है मैं पहले दी कह चुका है कहता है वो ऐसा कहता है मज़दार बात तो यह है कि वो ये भी कहता है कि चंद्रमा के उपर नील आर्मे स्ट्रॉंग के पैर के निशान आज भी पड़े हुए है कोई पूछेता है यार इतनी तो मत फैको या 53 साल के अंदर मतलब चंद्रमा पर पैर के निशान आज भी मतलब कुछ भी पता क्या कहता है अमेरिका सुनो वेटा Seriously लो हमारी बात क्योगि वहां हवाँ नहीं चलती है और नहीं वहाँ बारिश होती है तो जब हवाँ नहीं चल रही हिए नहीं वहाँ बारिश हो रही तो वहाँ पर नील आर्मी स्ट्रॉंग के पैर के निशान आज भी है तो भाई जब ऐसी ही बात है तो तुम इतना दर्क आये रहे हो क्यों यार एक बार के लिए calculate करो तुम चंदरमा पर फिर से mission भेज रहे हो पता है कैसा mission भेज रहे हैं यह लोग 2022 में इनका ऐसा mission जा रहा है कि mission वहाँ जाएगा अभी जाकर के चक्कर काटे का इनसान नहीं भेज रहे है उसमें गुड़े गुड़े धरके भेज रहे है यानि कि duplicate toys रखके भेज रहे है ताकि उनके उपर असर देख सके रोबोट समझ लो और वो mission अब जाएगा उसका जो प्रभाव आएगा यानि कि वो जब लोट के वापस आएगा उसके प्रभाव का अध्यन करने के बाद में फिर 2024-25 में ये Artemis 2 भेजेंगे उसमें भी कुछ नहीं होगा उसमें भी केवल चंद्रमा की चक्कर काटके ये लोग वापस आजाएंगे उसके भी 6 साल बाद में 2030 में जाकर ये चंद्रमा पर इंसान उतरने भेजेंगे यार कजब करते हो पांडे जी है मतलब तुम लोग जिस काम को इतना पहले कर चुके हो उसको करने में फिर तुमको इतना डर क्यों लग रहा है है हमने एक बार आरे इसकी परिक्षा पास करी हमसा किसे ने का दुबारा दे लो परिक्षा दी पास कर ली हमको पता है कैसे होती है तुम लोग परिक्षा देने में इतना काई डर रहे हो यार 19 है के नही बात खेर वग्यानिक है कंविंस कर देते हैं पहले तो बस पैर लगाकर वापस आ गए थे इस बार तो हम ये भी चेक करेंगे कि वहां रहना कैसे है, खाना कैसे है, कितना टाइम कटेगा वगएरा वगएरा तो अभी हम अमरीका वाली बात बताते हैं, ठीक है न, ये तो हमने अपनी क्योरोशिटी रखी है बाकी तो आर्टेमिस वन क्या है, अई ये विस्तार से चर्चा करते हैं साब तो आर्टेमिस वन जो है, वो मून पर भेजे जाने वाला नासा का एक मिशन है आर्टेमिस वन, आर्टेमिस टू, आर्टेमिस थ्री, ये तीन मिशन जाएंगे साब जो one number mission है ये moon पर जातो रहा है लेकिन इसमें कोई भी इंसान नहीं है ठीक है यहाँ पर इंसानों को रखने के लिए या इंसानों को भेजे जाने के लिए जिस कमरे का उपियोग किया जाएगा वो कमरा वहाँ पर उतारा जाएगा कमरा कह लीजिए या फिर यहों कह लीजिए कि जो पेलोड है उसको चंदरमा पर उतार कर देखेंगे उसका नाम है ओरियन क्रू कैपसूल इस तथ्य को थोड़ा सा आप हमारी निवेदन है कि आप इस तथ्य को याद कर ले ओरियन को इसलिए याद कर ले अच्छा मैं के सिर पर यह जो जाता है ना पेलोड कहलाता है और इस पेलोड में ओरियन जा रहा है ओरियन क्या है तो ओरियन एक ऐसा कमरा है जिसमें जा करके लोग बैठ सकते हैं फिलहाल लोगों को नहीं बिठा रहे हैं यह लेकिन इसमें बैठ करके लोग उपर जा सकते हैं यह ओरिय पर चक्कर लगाने जा रहा है केवल चक्कर ही नहीं लगाएगा ओरियन को चंद्रमा पर उतारेगा भी उतारने के बाद में वहाँ कुछ दिन वो ओरियन रहेगा फिर वो वापस वहाँ से अपलिफ्ट होगा वापस लौट कर धरती पर आएगा लगभग 42 दिन इसको इस पूरे कारेकरम के अंदर लगेंगे कई लाख किलोमिटर की इसके द्वारा यात्रा की जाएगी इसमें इनसान नहीं भीजा जा रहा है ये इसकी खासियत हो गई साब ठीक है तो ओरियन की कहानी समझ में आ गई ठीक है तो आर्टेमिस मिशन का लक्ष क्या है फिलाल ये चांद पर जाकर के टटोलने जा रहा है क्या टटोलने जा रहा है हिसाब वहां के हालात कैसे हैं आर्टेमिस वन मिशन चांद पर पहुंचेगा अंतरिक्ष यात्रियों की सुरक्षित वापसी का प्रयास करेगा और पता लगाएगा कि नासा में जानने की कोशिश करेगा कि क्या अंत्रिक श्यात्रियों के लिए चांद पर हालात सही है या नहीं है एस्टोनाट चांद पर जाने के बाद प्रत्वी पर सुरक्षित लोट सकते हैं या नहीं लोट सकते हैं सबी प्रशनों का ये यहाँ पर समाधान करेगा साथ में ये ये भी देखेगा बायो एक्सपेरिमेंट करके देखेगा पेड़ पौधे जो इनसान के द्वारा चंद्रमा पर ले जाए जाएंगे उनको पहले ही लगा के देखेगा कि उनके उपर कोई फरक पड़ता है कि नहीं पड़ता है ठीक है एक बालक मुझसे बहुत अच्छी बात पूछ रहा है मजा आगया साब एक बालक मुझसे पूछ रहा है अंकित जी अभीजीत साब नाम है इनका अंकित जी इज़त लेकर के बात कर रहे हैं में लग रहा है कि ये बड़े हैं, है ना, मतलब समझदार है, क्योंकि हमारा तो मतलब statement ही है, बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें, अंकी जी आप चांद पर aliens हैं कि नहीं, सच सच बताना, अभी जी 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 आपने दिल की बात चील ली हमसे, आप comment लेके पूछ हैं, सच सच बताना, आपने हम पर इतना विस्वास कर लिया, मतलब आप हमको मान रहें कि नील आर्मी स्ट्रॉंग को चंद्रमा पर वेजने वाले हम थे, आप समझ रहो, आप हमको इतनी इज़त दे रहे हो, कि विस्वास नहीं हो रहा है, हमारी नींदे खुड उड़ हम भी किताब पढ़ा करके, आपकी तरह दो किताब पढ़के चार बातें पढ़ा दे रहे हैं, एक दम खलियर दिमाग हैं, बिलकुल कहते ही नौलेज नहीं है वाई साव एलियन्स फैलियन्स काम को, होता ना तो जादू पाकर के आज हम बहुत कुछ कर रहे होते हैं, ठीक फिट के आसवास की इसकी लंबाई चोड़ाई है, और ये अपोलो के कैपसूल के तुलना में काफी बढ़ा है, इसमें तीन के बज़ाए चार अंत्रिक शियातियों के बैठने की जगे है, ओरियन्स में फिलहाल इंसानों की जगे पुतलों को बिठा कर बेजा जाएगा, नेक्स्ट जनरेशन इस पेस सूट और रेडियेशन लेवल चेक करने के लिए यहाँ पर चीज़ें भेजी जाएंगी, ठीक है, यहाँ पर सुनूपी नामक एक सॉफ्ट टॉय भी भेजा जा रहा है, सॉफ्ट टॉय मतलब टेडी बियर टाइप से, ठीक है न, तो वो छोड़ा, रॉकेट घूम गाम लिया, अब सवाल एक रॉकेट में इतनी ताकत कैसी है, तो देखिए दुनिया का सबसे ताकतवर माना जा रहा है इसको, यह सुपर हैवी रॉकेट माना जा रहा है, इसमें स्पेस लाँच सिस्टम लगा हुआ है, इसी को अपन SLS सिस्टम क जान लीजिए, यह जो रॉकेट है ना, यह 322 फिट लंबा है और 2600 टन इसके अंदर वजन है, 2600 टन का मतलब समझ रहे हैं आप, 2600 गुना एक हजार, यानि 26 लाक किलो वजन है इसका, ठीक है, तो यह बात आपको समझ में आगे, एक बालक पूछ रहा है, फिर से मजा ले है हमसे, कहरा गुर्जी एक बात बताईए, इसको कैपसूल में क्यों भेजते हैं, हाँ, आपका बस चले, तो आप तो रॉकेट के मुँपर इंसान को बांद के भेज दे, जा सिमरन जी ले अपनी जिन्दकी, ऐसा नहीं है, मित्र, कैपसूल इसलिए भेजते हैं, क्योंकि जिस भी माहौल से आप गुजरें, अगर रास्ते में किसी परकार के तेज हवा, या फिर वायू मंडल के परिवर्तन से, हवा की गती से, टोपे पर आग ना लग जाए, ठीक है, कैपसूल में आग ना लग जाए, इसलिए भेजते हैं, यार, ठीक है, चलिए, आगे बढ़ रहा है, धन्य हैं आप सब लोग, ठीक है साब, तो ये सब बाते समझ में आगई, अच्छा, अब ये कितने दिन का होगा मिशन, ये भी थोड़ा सा जान लीजिए, ये 6 हफते, यानि की 42 दिन का मिशन होने वाला है, 2,44,000 मील, यानि 3,86,000 किलो मिटर दूर चंदरमा पर प कि चंदरमा है न, वो पहले प्रत्वी का ही हिस्सा हुआ करता था, एक बार कोई ग्रह जैसी चीज आगर के प्रत्वी से टकराई थी, और भाई सब वो टुकड़ा जाके गिर गया था, अच्छा, आपको एक पता नहीं, फैक्ट पता है कि नहीं पता है, चंदरमा प्रत्वी सुर्य के चंतरमा बच्पन से सुनते आ रहे हैं, वो पाई सब जितनी तेर में चकर काटता है न, उतनी तेर में अपनी अक्ष पर भी घूम लेता है, मतलब यह है, कि अगर मान लिजए कि यह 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 चकर काट रहा है, तो यह अपनी जगह पर भी यह यह गोला गोला गोला घूमते हुए निकल रहा है यह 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 चक्कर काट रहा है ना आपको इंट्रेस्टिंग लिए बात जानकर राश्चर होगा कि वह इस तरह से घूमता है कि हमारे सामने उसका कभी पीछे वाला हिस्सा आगे आता ही नहीं है मतलब आप यह समझों कि वह घूम रहा है अब वह घूम रहा है ना तो वह इधर पहुचा तो थोड़ा सा यह घूम गया फिर थोड़ा सा यह घूम गया फिर थोड़ा सा यह घूम गया फिर थोड़ा सा यह घूम गया हमारे सामने उसका फ्रंट ही रहता है हमेशा हमको कभी back दिखाई नहीं जंदर्मा पीछे से कैसा हमको नहीं पता है इसी वज़े से वग्यानिकों में जिग्यासा है कि इसके दक्षणी दुरूव की तरफ लोगों को उतारेंगे तो यह Artemis mission जो है ना इसके दक्षणी दुरूव पर ले जाने की बाते कर रहा है ठीक है ना तो इस चीज को आप यहाँ पर देख सकते हैं तो सबसे बड़ा test mission के मैंने बताई दिया वायो मंडल और सबसे important बात मैं आपको फिर से एक बार बता दूँ जब यह वापस लोट के आएगा ना औरियान mission यह प्रत्वी पर वापस आएगा है ना प्रत्वी पर वापस लोट कर आएगा इसका मतलब समझ रहें आप इसका मतलब यह है कि यह वहाँ पर चक्कर काटने के बाद जब अपना समय पूरा कर लेगा तब यह लोट करके वापस प्रत्वी पर आएगा और प्रत्वी पर जब आएगा ना तब इसके अंदर किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो जाए इसलिए इसके अंदर फिर से हीट को बचाने के लिए इस पर शील्ड लगाई गई है ताकि इसको किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत ना हो उमीद है कि आप सभी साथियों को ये बात अच्छे से समझ में आ गई हो क्लियर हो गया साब, बढ़ें आगे, यहां तक की जानकारी आपको सब को मिल गई इसका नाम कैसे पड़ा, भाई एक सवाल और बहुत अच्छा सवाल है ये कि साब इसको Artemis Mission ही क्यों कहा गया मतलब Apollo जो है, उसको सूर्य का देवता माना गया है और Greek mythology में Apollo और Artemis जो है, वो जुड़वा भाई बहन है ये बड़ा इंटरस्टिंग किस्सा है, ये ध्यान रखिएगा Greek mythology में Apollo और Artemis दोनों जुड़वा भाई बहन है और ये माना जाता है कि अपोलो सूर्य का देवता है और आर्टेमिस जो है वो चंद्रमा की देवी है देवता और देवी ये लोग भी मानते हैं तो बाई साब ये बात आपको समझ में आ जानी चाहिए तो अपोलो कब गया ये मैंने आपको बता दिया 1969 में और अब उसके बाद आर्टेमिस की बात हो रही है मेरा क्रेज हमेशा यही पर बरकरार है कि यार तुम इतने साल बाद भी डर क्यों रहे है जाओ ना बुलंद खेलो यार मस्ती से हम तुमारे साथ है टाइप से वो वाली बात है ठीक है अभी इनको डर ऐसा लग गया इनने भाई साब रॉकेट कल लॉंच हो जाता सेनिवार के दिन पता भी नहीं मतब कल मंडे के दिन शाम को लॉंच होने की बात थी कैनेडी स्पेस सेंटर से लिए अचाला कि इनको पता चला कि इन्होंने जो रॉकेट लगाया उसके चारों तरफ जो सिलेंडर लगा रहे हैं उनमें से एक लीक मार रहा है भाई साब ये उसको बंद करवा दिए वो ना ना भाई साब रोक दो फिर दिक्कत हो जाएगी टाइप से ठीक है बागी तो सारा ज्यान है वो Artemis 1 और Artemis 3 के बारे में है ठीक है साब ये हम जानकर ये आपको आल्रेडी दे चुके है ठीक है साब सेशन को शेयर वेर करते रहे हैं मतलब इसमें कोई कंजूसी मत करिए एक पेसी के अंदर अगर आप तयारी करते हैं तो अनकेडमी पर इस समय अनकेडमी लाइट में आप लोगों को प्रिलिम्स को ध्यान में रखते हुए बहुती शांदार प्रकार के सोचिये 55,000 से जादा बच्चे हमारे अनकेडमी लाइट पर जुड़े हुए हैं प्रॉडक्ट की आप उपयोगी ता इस से समझ सकते हैं ठीक है न यह टेस्स सीरीज है जिसमें आप कनेक्ट कर सकते हैं ठीक है बड़ा इसमें आपको बैस्ट एडुकेटर्स के द्वारा आपकी हुई कंटेंट मिलती है आप इसको अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं ठीक है इसके अलावा अनकेडमी के प्रिलिम्स और सी सेट को आप तार्गिट करके पढ़ सकते हैं अनकेडमी के कोर्से में रेज ए हैंड फीचर है यदि आप टीचर से डाउट पूछना चा सकते हैं क्लास के दौरान उससे कनेक्ट हो सकते हैं अपने डाउट पूछ सकते हैं सारा कंटेंट PDF के फॉर्मेट में प्राप्त कर सकते हैं यह हमारे सब्सक्रिप्शन का एक और टाइप है जिसे आप आईकॉनिक के नाम से जानते हैं SSC के अंदर भी हमारे कोर्सेज हैं मेरा एक नया वीकेंड बैच शुरू हो रहा है SSC के अंदर यदि आप उसे जाइन करना चाहें तो बहुत ही नॉमिनल कीमत पे आपको वो कोर्स उपलब्ध हो जाएगा आप उसे जाइन कर सकते हैं तैंक्यू सो मच अपना खयाल रखें बड़ों का सम्मान करें चोटों को प्यार दें अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से विक्सित करें कि महिलाएं आपके साथ सुरक्षित मैंसे उस करें